साथियों नमस्कार। साथियों आनंद से रहें और प्रकृति के साथ सुरक्षित व स्वस्थ रहें। आज सामने जो आप देख रहे हैं, ये बहुत ही दिव्य कंद वाली जड़ी बूटी है और इसका नाम आजकल इंसुलिन पौधे के नाम से ये जाना जाता है। तो आप आप समझ लीजिए कि ये वास्तव में आज कितना महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि इंसुलिन, डायबिटीज़ और शुगर की समस्या से तो आज 80 परसेंट लोग तो प्रभावित हैं ही, तो इसका महत्व बहुत है। लेकिन पहले यूट्यूब में आजकल डिक्लेरेशन दिया जाता है, वो डिक्लेरेशन आप लोग पढ़ लें, फिर इसके बाद मैं आगे आपको जानकारी दूँ, क्योंकि मैं कोई वैद्य या डॉक्टर तो नहीं हूँ, मैं तो अपने अनुभव और विचारों के आधार पर ही इन जड़ी बूटियों के बारे में बताता हूँ, जो धीरे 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 इनका काम करते करते एक जानकारी हुई है और लोगों से अभिरुचि होने के कारण इनसे संबंधित जो लोग हैं, वैद्य हैं और जो बागवानी का काम करते हैं, उनसे भी इन पौधों के बारे में समय समय पे जानकारी लेता हूँ, रहता हूँ। वही जानकारी यूट्यूब के माध्यम से आप लोगों को मैं शेयर करता हूँ। मूल उद्देश्य यह है कि पहले प्राचीन काल में और अभी तक, मैं जब छोटा था तब भी वैद्य लोगों से मैं दवा लाता था और वैद्य लोगों के बारे में और आचार्य लोगों के बारे में एक परंपरा थी कि वो दिव्य जड़ी बूटियों के रहस्यों को छिपा के रखते थे। तो उनके छिपाने का उद्देश्य कुल मिला के ये था कि इन दिव्य दिव्य जड़ी बूटियों का दोहन ना हो और ये किसी गलत आदमी के हाथ में ना आ जाएं, क्योंकि उस टाइम भी उनको इस बात का डर था कि आज अर्थ का युग है, पूरी दुनिया अर्थ से चल रही है। कोई ये कहे कि शक्ति से चल रही है या हथियारों से चल रही है, ये सब बेकार की बातें हैं। हथियार हथियार आप चाहे जो मिसाइल बना लीजिए और चाहे कोई बम बना लीजिए, वो रखेंगे सुरक्षित प्रदर्शन के लिए हैं, लेकिन चल दुनिया अर्थ से रही है। और जितने भी देखिए, कोई भी समाज भी अर्थ से ही चल रहा है। तो उनका उद्देश्य ये था कि इनका दोहन न हो पाए और ये सुरक्षित रहे, इसलिए वो सबको इनकी जानकारी नहीं देते थे, उसी व्यक्ति को जानकारी देते थे जो वास्तव में इनको सुरक्षित रख सके और इतनी योग्यता रखता हो और समाज के लोगों का कल्याण कर सके। उनकी मूल भावना ये थी। लेकिन आज वैद्य लोगों को भाई बदनाम कर दिया गया है और वैद्य व्यवस्था को एक तरह से समाप्त किया गया। और आधुनिक दौड़ है, दौड़ में जो पीछे रह जाएगा वो पीछे रह जाएगा। तो हमारे वैद्य लोग भाई पीछे रह गए, लेकिन ऐसा नहीं होगा, क्योंकि कुछ दिनों के बाद जो मूल तत्व होता है वो सामने आ ही जाता है। और धीरे धीरे देखिए इन जड़ी बूटियों पर रिसर्च हो रहा है लगातार। ऐसा कोई जड़ी बूटी तो दुनिया में है ही नहीं जिसका हमारे आयुर्वेदाचारों ने और हमारे वेद परंपरा सबसे बड़ा अथर्ववेद में जड़ी बूटियों का विशेष गुणों का समावेश है और इसके बृहत संहिता आदि, चरक संहिता और धनत्वरी इतने बड़े बड़े वैद्य हुए हैं। कोई दुनिया की ऐसी जड़ी बूटी बची नहीं जिसका अध्ययन हमारे इधर ना हो गया हो, लेकिन वो उसको खारिज कर दिया गया है। उसको खारिज करके अब इंग्लिश ट्रांसलेशन चल रहा है अब आजकल। मुझे एक बार मेरे एक परिचित ने एक बुक दी मुझे, और बुक में मुझे कहा कि भाई पढ़ो, ये देखिए ये इसका इंग्लिश रूपांतरण है हिंदी का। तो मैंने पढ़ा उसको, फिर उन्होंने हमसे प्रतिक्रिया पूछी तो हमने कहा कुछ नहीं, ये संस्कृत का ट्रांसलेशन है और कुछ नहीं। अब भाई जो हमारा विचार था वो हमने उनको बताया। तो जो भी दवाएं आजकल मार्केट में आ रही हैं वो सब इन्हीं की परिष्कृत है। तो चलिए आप छोटा सा अगर आप कार्य करें सभी लोग तो एक अर्थ की भी बचत हो जाएगी और सबको जानकारी भी होगी, और जब जानकारी होगी तो हम इनको बचा के रख सकेंगे, इनका दोहन भी हम रोक सकते हैं। आज पहले तो इनके रहस्यों को बचा के रोका जा सकता था, आज इनके रहस्यों की जानकारी करके हम रोक सकते हैं कि देखिए अब ये आज स्पष्ट हो गया ना कि ये इन्सुलिन, भाई इसका नाम ही पड़ गया, तो ये डायबिटीज़ की कारगर उपाय है। अब दो महीने इसका काढ़ा पी लीजिए, इसके कच्चे पत्ते खा लीजिए, इसके फूल खा लीजिए, इसकी जड़ को खा लीजिए, देखिए कंद, ये पांचों तत्वों को आप मिलाए खाइए, देखिए दो महीने में आपका प्रक्रिया बिल्कुल सही रूप से काम करने चालू कर देगा और आपका जो शुगर कंट्रोल है सिस्टम वो सामान्य रूप से काम करेगा। आप करके देख लें भाई। इसके साथ इसमें थोड़ा गिलोय भी मिला लें, गिलोय के पत्ते मिला लें और भू आंवला के पत्ते मिला लें, और नहीं तो खाली आप इसका ही उपयोग करें। ये तो डायबिटीज़ के मामले में तो बहुत ही दिव्य चीज़ है। और गठिया साइटिका का दर्द है, ये दर्द निवारक भी है। मैं उसी चीज़ को बता रहा हूँ जो मैंने इसके बारे में अनुभव कर लिया है, लोगों को मदद करके मैंने उनके जो रिपोर्टें पाई हैं, मैं सिर्फ उन्हीं के बारे में ही आपको बता सकता हूँ। वैसे तो ये कम से कम बहुत सारी जड़ी बूटी, बहुत सारी शारीरिक व्याधियों में काम आता है, लेकिन ये जो हमने चीज़ें बताई कि घुटनों के और कमर दर्द और विशेषकर ये काफ़ी जो है इम्यूनिटी भी है इसमें, तो भाई अब इसकी जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। और ये कंदी है, मतलब कंद है, और विशेषकर ये जंगलों में पाया जाता है। अब इसका जंगलों से भी दोहन हो रहा है और ये चोरी छिपे देश के बाहर भी भेजे जा रही हैं। ये पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में पहले पाया जाता था, लेकिन अगर इसका इसी तरह दोहन होता रहा और इसको नहीं रोका गया तो ये रेड बुक में शामिल हो जाएगी, ये ये दुर्लभ चीज़ हो जाएगी।
तो इसका संरक्षण करिए, इसके अपने घरों में रोपण करिए। इसका रोपण बहुत आसान है। पहले भी मैंने एक बार लगाया था, लेकिन पानी ज़्यादा हो जाने के कारण और वो पौधा ख़त्म हो गया, गल गया, इसका कंद गल गया। अब मैं सावधानी रख रहा हूँ कि इसमें थर्टी परसेंट मैंने जो है लाल वाली मोरंग मिला दी है मिट्टी में और पोषक तत्व भी से मिला दिए हैं, नीम खली मिला दी है, इसके गमले का ड्रेनेज सिस्टम नीचे गिट्टी डाल दी है और ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बना दिया है और लगभग फिफ्टी परसेंट तो सादा मिट्टी रखी है, लीफ कंपोस्ट मिलाई है और काउ डंग वर्मी कंपोस्ट भी मिला दी है। इस तरह इसको हमने पोषक तत्वों से भरपूर कर दिया है। अब आगे हम इसको लगा रहे हैं। आगे जब इसका कंद बड़ा हो जाएगा तब मैं आपको इसको अपडेट दूँगा। अभी मैं लगा दूँ आज आपको। और आज भाई पावन दिवस है, नाग पंचमी है श्रावण मास की और प्रकृति का माह चल रहा है, तो आप लोग भी अपने अपने घर में कुछ ना कुछ लगाइए। कोई भी, ये तो भाई बहुत रेयर है और आजकल काफ़ी इसका पौधा भी काफ़ी महँगा मिलता है। हमको तो एक परिचित है हमारे, उन्होंने हमको दिया है, क्योंकि ये अदरक और हल्दी की ही वैरायटी की तरह है। तो आजकल जो है अदरक और हल्दी में का प्रोसेस मतलब वो चल रहा है, तो उसी की तरह इसका भी विकास चल रहा है। तो उन्होंने हमको उपलब्ध कराया है और वो जानते हैं कि मुझे रुचि है इनमें, तो मैं आज इसको रोपित कर रहा हूँ आप लोगों के सामने। और इसको बिल्कुल लगाइए, ये बहुत ही दिव्य चीज़ है और अब कम मिलती है। इसके कई नाम हैं, क्यों कंद इसको कहते हैं और इन्सुलिन तो कहा ही जाता है। इसको क्रैब जिंजर कोस्टस स्पेरुअस भी कहते हैं, लाल कंद कैमुआ भी कहते हैं, क्रैप अदरक कहते हैं, क्योंकि अदरक की तरह ही इसकी जड़ होती है। तो ज़रूर इसको लगाइए। और जो हमारे डायबिटीज़ से परेशान हैं वो तो ज़रूर ही लगा लें, और चार पांच गमलों में लगा लें, अगर ज़मीन हो तो ज़मीन में लगा लें। इसका कंद धीरे धीरे डेवलप होता रहता है और वहीं से इसके अंकुरण होता है इसका। और ये एक बार लग जाएगा तो फिर लगा रहेगा, बस पानी का ध्यान रखिए, पानी ज़्यादा ना हो पाए। सर्दियों में ये डोमिसाइल उसमें चला जाएगा, तो आप ये मत समझिए कि आपका कंद गल गया है, लेकिन वहाँ पर सूखा रखिए, पानी ज़्यादा ना हो पाए, बस इस बात के ध्यान रखिए। ये हमेशा आपके घर में लगा रहेगा और आपको स्वस्थ रखेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। और ये है कि अगर गठिया में है तो गठिया का मैं आपको वो बता दूं कि इसका एक पत्ता तोड़िए और कड़ुआ तेल में गर्म करिए और गर्म करके उसी जगह पे लगाइए जहाँ पे दर्द हो रहा है, वो लगाइए। और डायबिटीज़ के लिए इसके पांचों तत्व हैं, उनका आप जो है पाउडर भी बना के रख सकते हैं इसको सुरक्षित, और साथ में गर्म पानी के साथ आप इसको रोज़ लीजिए और एक पत्ती वैसे ही खा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, इसको खाने में कोई दिक्कत नहीं है। और खा के और स्वस्थ रहिए।
और आत्मनिर्भर बनिए, आयुर्वेद में आत्मनिर्भर बनिए। जब आप बनेंगे तभी जो है आर, जो आत्मनिर्भरता का नारा दिया जा रहा है वो सफल हो पाएगा और देश भी आत्मनिर्भर बनेगा। तभी बन सकता है जब कृषि, आयुर्वेद और यांत्रिकी में हम आत्मनिर्भर होंगे तो देश भी आत्मनिर्भर हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you.